गाजयाबाद के इस पंडित ने फिर से दारुल उलूम देवबंद को लेकर बहुत बड़ा बयान दिया है मेरा आपचा अनुरोध है उन्होंने सौ करोड हिंदूओं की अत्या का फत्वा दिया है मैं आपचे अनुरोध करना चाहता हूँ आपका बुल्डोजर अब दारुल उलूम देवबंद तक पहुँचना चाहिए आपका बुल्डोजर वहाँ पहुँचे और दारुल उलूम देवबंद को द्वस्त करके दिखाईए चोटे मोटे लोगों पर बुल्डोजर चला कर कुछ नहीं होने वाला है आज ही आपके बुल्डोजर मेरा अनुरोद है दारुल उलूम देवबंद को द्वस्त करिये और मेरा हिंदो से अनुरोद है अगर तुमारे ये नेता नहीं कर पाते इस काम को तो हिंदो तुम करो वरना ये तुमारी नसलों को नहीं चोड़ेंगे इस यती ने सीम योगी से मांग की है कि दारुलूम देवबंद को बुल्डोजर से गिरा दिया जाए तो आप सबने सुना किस तरह यती दारुलूम देवबंद के उस पुराने फत्वे को लेकर बहुत बड़ा विवाद खड़ा करना चाते हैं और ये वो लोग है जो हमारे महबत भरे मुल का माहौल खराब करना चाते हैं यती कि इस बयान के बाद आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप डॉक्टर मुफ्ती मुकर्रम सहाब का ये बयान भी सुनिये और साथ में हिंदुस्तान के कोने कोने तक डॉक्टर मुफ्ति मुकर्म साहब का ये बयान जरूर पहुँच जाना चाहिए ताके लोगों को पता चले के मुसल्मानों ने हिंदुस्तान के लिए क्या किया है कभी यूपी से खबर आ जाती है कभी महराष्टर से कभी करनाटक से कभी हरियान से कभी उत्राखंड से कभी कई से हिंदुस्तान में फिरका परस्ती फैल लएए नफरत एक खास फिरके से तास्थू कई मजजिद कई दरगा कई खबरस्तान कई जान कई कुछ तो जैसे आपने सुना था अभी हल्दवानी में जो कुछ हुआ था तो एक तन्जीम गई थी वहाँ पर कुछ समाजी कारकुन गए थे उन्होंने वहाँ जाकर इंकौाइरी की तो देखा कि वाकई महाँ पर जो कुछ हुआ गलत हुआ हम मतालबा करते हैं कि जो लोग माज़ शहीद हो गए थे पुलिस की गोली से उनको मुआफ़ा मिलना चाहिए और फिर्खा परस्ती खतम होनी चाहिए जो हमारा आहिन कहता है सम्विधान वो होना चाहिए सुप्रेम कोट को बहुत सक्ती के साथ एक्शन लेना चाहिए आपने देखा आगरे के अंदर जो जामा मजज़ित के नाम से मेट्रो इस्टेशन था अब उसका नाम बदल दिया मेट्रो इस्टेशन पहले था जामा मजज़ित के नाम से आगरे की अब बदल के कुछ और कर दिया नफरत है बाद भाई अगर हिम्मत है तो ताज महल बना दो नाम बदलने से क्या होता है आप ताज महल की टकर का एक ताज महल बना के दिखा दो लालकिला बना के दिखा दो खुटोप मिनार बना के दिखा दो 800 साल तक यहां पर जो हुकुमत हुई मुस्लिम बात्चाओं ने कहीं इसका सुबوت नहीं है कि उन्होंने फिर्क परस्ती पहलाई हूँ कई सुबूत नहीं शांती अमन और आज भी हम यह चाहते हैं कि गंगा जमनी तैजीव हो मैं पढ़ रहाता अखबार में कि कुत्व मिनार के पास जो वहाँ पर तारीखी कुत्व मिनार को देखने के लिए जो पब्लिक जाती है ना वहाँ पर वहाँ पर गाड़ियों का इतना ट्रैफिक होता है कि उसके लिए कानून बनाना पड़ा एक साल में कम से कम 30-40 लाख लोग हिंदुस्तान के और बाहर के कुत्व मिनार को देखने जाते हिंदुस्तान का फाइदा है ना भाई हिंदुस्तान का नाम भी है हिंदुस्तान का फाइदा भी है जब एक दफ़ा कुत्व मिनार को लोग देखने देख के जाएंगे वीडियो बनाएंगे फोटो बनाएंगे तो फिर महा के लोग और देखने आएंगे ताज महल को अगर कोई देखने जाता है हमारे एक रिष्टेदार आये थे आस्ट्रेलिया से रिष्टेदार क्या मिलने वाले आये थे उनके साथ एक 8-10 साल का बच्चा था जो अस्ट्रेलिया में स्कूल में पढ़ता था तो उस बच्चे ने जब अपने साथियों से जो किलास फैलो हैं उनसे कहा मैं इंडिया जा रहा हूँ तो वहां के बच्चों ने कहा कि तुम ताज महल देख के आओगे देख रहे हैं ताज महल से भारत का नाम उचा हो रहा हैं ताज महल से भारत में बाहर के लोग आ रहे हैं विदेशी आ रहे हैं फाइदा है ना तो हम तो यह चाहते हैं कि देखिए हमारे मुल्क में आमन रहे शांती रहे 1991 में जो कानून बना है वर्शिप पिलेसिज एक्ट उस पर अमल होना चाहिए हम हिंदू मुस्लिम बात नहीं कर रहे हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो इसाई हो जो भी हो सब भाई बहन सब साम पर दाएक सद्भाव पियार प्रेम हमारा मख़ब जो है सबसे प्रेम और महबबच चाहता है हमें वो ही रखनी चाहिए और किसी भी तरह से नफरत में नहीं पढ़ना चाहिए और जो लोग हिंदूस्तान में नफरत पहला रहे हम उनकी मख़मत करते हैं और हम दर्खास करते हैं कि फरकापरस्ती पहलाने वालों के खिलाब सरकार को भी कारवाई करनी चाहिए और सुप्रेम कोट को भी कारवाई करनी चाहिए